तो अभी तक आपने सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी को बहुत अच्छे से सीख लिया है। तो अब टाइम है आपकी नॉलेज को टेस्ट करने का। तो क्या आप रेडी हैं एक चैलेंज के लिए? चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं। हमारा क्वेश्चन है the rate of formation of new organic matter by consumers is A secondary productivity, B primary productivity, C NPP, D GPP. तो आपको इन चारों ऑप्शन में से एक सही ऑप्शन सेलेक्ट करना है जिसमें आपको ये बताना है कि वो रेट जिसमें न्यू ऑर्गेनिक मैटर बना रहे हैं कंज्यूमर्स उसे हम क्या बोलते हैं। और इसके लिए हम यहाँ पर वीडियो को थोड़ी देर के लिए पॉज करेंगे ताकि आप इस क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व कर लें और अपना आंसर लिख लें। तो हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए यानी सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी। जैसा कि हमने सीखा कि जो कंज्यूमर्स हैं वो अपना न्यू ऑर्गेनिक मैटर बनाते हैं प्रोड्यूसर्स की मदद से जिसे वो कंज्यूम कर रहे हैं, और इसी रेट को जिसमें वो नया ऑर्गेनिक मैटर बना रहे हैं उसे हम बोलते हैं सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी। तो हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए।